इस वीडियो में हम Delhi की ठंड को एंटार्क्टिका वाली फील देंगे। अब इस इफेक्ट को मैंने अपने explainer videos के वर्कफ्लो में भी कई बार यूज करा है और आज मैं इसे आपको एक प्रीसेट की फॉर्म में बनाना सिखाऊंगा, जहां हम सबसे पहले क्रिएट करेंगे अपनी ice का texture with some smoke coming out of it, फिर हम ऐड करेंगे snow और फिर लास्ट में अपने सारे एलिमेंट्स को कंबाइन करने के लिए will do some colour grading in this software. And as always इस वीडियो में यूज करे जाने वाले सारे एलिमेंट्स को आप डाउनलोड कर सकते हो by using the link in the description. And now let's open After Effects. यहाँ मैंने अपनी मेन कॉम्प में दो लेयर्स ऐड कर रखी हैं। पहली अपनी फुटेज जिसको मैंने अपने रोटो ब्रश टूल से रोटो कर रखा है, और दूसरी है हमारी बैकग्राउंड इमेज। अब यहाँ अपने freezing effect को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ इन दोनों चीजों के अलावा एक और चीज यूज करूंगा, that is our ice texture. यहाँ अपने मटेरियल के फोल्डर से इसको अपनी कॉम्पोजिशन में इंपोर्ट कर सकता हूँ और ऐसी इमेजेस आप गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हो by typing ice texture frame. अब इस इमेज में मैं सबसे पहले ऐड करूंगा इन्वर्ट इफेक्ट, जैसे यहाँ जो व्हाइट है वो ब्लैक हो जाएगा और जो ब्लैक है वो व्हाइट। मैं यहाँ इफेक्ट्स ऐड करने के लिए वीडियो को पायलट की ये फ्री स्क्रिप्ट यूज कर रहा हूँ जिसका नाम है एफएक्स कंसोल। इसके बारे में और जानने के लिए आप मेरी इस वीडियो को देख सकते हो। नेक्स्ट हम इसे कलर करने के लिए इसमें ऐड करेंगे ट्राइटोन इफेक्ट। इसके हाईलाइट और शेडोज को व्हाइट और ब्लैक ही रहने देंगे और इसके मिड टोन को चेंज करके थोड़ा कूल वाला कलर ऐड करेंगे। Something like this is looking good. Lastly हम इसमें थोड़ा कॉन्ट्रास्ट ऐड करेंगे और वो करने के लिए I will use curves effect और हम सिंपली इस कर्व में हाईलाइट्स को बढ़ाएंगे और शेडोज को कम करेंगे like this. This was before and after. और अब लास्टली इस इमेज का ब्लैक पार्ट हटाने के लिए मैं यहाँ इसे स्क्रीन मोड पे ब्लेंड कर दूंगा। बाद में मैंने इन सारे ब्लेंडिंग मोड्स को और इस रोटोस्कोपिंग वाले फीचर को डिटेल में एक्सप्लेन करा है अपने इस कोर्स में। तो अगर आप After Effects के beginners या इंटरमीडिएट वाले लेवल पे हो then this course is made for you, because इस कोर्स में मैं After Effects software को जीरो से लिटरली हंड्रेड तक समझा रहा हूँ, जिसे देखने के बाद आप कॉन्फिडेंटली अपनी क्रिएटिविटी को इस सॉफ्टवेयर के अंदर एक शेप दे पाओगे। इस कोर्स पे आप अभी थर्टी परसेंट का डिस्काउंट पा सकते हो by using the coupon code H N Y thirty. और इस कोर्स के बारे में और जानने के लिए click on the first link in the description below. And now let's come back to the topic. अब यहाँ हमारी इमेज स्क्रीन मोड पे ब्लेंड होने के बाद भी ये काफी फ्लैट सी फील दे रही है। इसे बर्फ जैसे रियलिस्टिक बनाने के लिए हम यहाँ इसके नीचे एक एडजस्टमेंट लेयर ऐड करेंगे by pressing control alt plus Y. इसे रीनेम करेंगे ice टेक्सचर और इसमें हम ऐड करेंगे सीसी ग्लास इफेक्ट। डिफॉल्ट से यहाँ हमारी इमेज को काफी फनी तरीके से डिस्टॉर्ट कर रहा है, क्योंकि अभी यहाँ इस सरफेस वाले ऑप्शन में इसने इसी एडजस्टमेंट लेयर को as a bump map choose कर लिया। यहाँ हम अपनी ice वाली लेयर को चूज करेंगे और अब इस इफेक्ट को अच्छे से देखने के लिए मैं यहाँ इस ice वाली इमेज को टेम्परेरीली बंद करूंगा। और अब अगर मैं यहाँ इस एडजस्टमेंट लेयर में आके सीसी ग्लास इफेक्ट को ऑन ऑफ करूं तो यहाँ हम अपने एजेस पे थोड़ी बहुत डिस्टॉर्शन देख सकते हैं। अब ये डिस्टॉर्शन वैल्यू सिर्फ एजेस पे इसलिए दिख रही है क्योंकि हमारी इमेज की जो लाइटनेस वैल्यू है वो सिर्फ एजेस पे ही है, जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं।
Let's close this layer panel. और अब यहाँ इस डिस्टॉर्शन को एक बर्फ वाली फील देने के लिए मैं इस इफेक्ट में कुछ सेटिंग्स को चेंज करूंगा। सबसे पहले तो हम इस सॉफ्टनेस को कम करेंगे to something like 2 is looking good. और अब हम यहाँ इस इफेक्ट का एक्चुअल रिजल्ट देख सकते हैं। ये इफेक्ट बेसिकली हमारी इस ice इमेज के ब्लैक और व्हाइट चैनल को देखते हुए हमारी ओवरऑल इमेज में एक शीशे वाली फील ऐड कर रहा है। अब नेक्स्ट हम इस डिस्टॉर्शन की हाइट को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे टू समथिंग लाइक 50 और अब इसकी ओवरऑल डिस्प्लेसमेंट को कम करेंगे टू अराउंड 50 ओनली। नेक्स्ट हम यहाँ इसकी शेडिंग के ऑप्शन में जाएंगे और इस एम्बिएंट को करेंगे 100 पे, डिफ्यूज को करेंगे 0 पे और इसकी रफनेस को एकदम मिनिमम पे, like this. And that's it, our ice texture is now ready. हम यहाँ अब इस ice इमेज को वापस से ऑन करके इस टेक्सचर के ऊपर रखेंगे and that is pretty much it. This was with just ice image and this is now with the ice texture and I think it's now looking really good. Next हम अपने सीन में इस ice से निकलता हुआ थोड़ा बहुत smoke ऐड करेंगे और वो करने के लिए मैं यहाँ सबसे पहले ऐड करूंगा एक solid layer by pressing control plus Y. इसे रीनेम करेंगे smoke और इसका कलर रखेंगे ब्लैक। Let's click okay. और अब हम इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे fractal noise effect. Will go inside its transform properties और यहाँ से मैं इसके स्केल को थोड़ा इंक्रीज करूंगा। Let's just uncheck this uniform scaling from here. और अब हम इसकी विड्थ और हाइट को इंडिविजुअली स्केल अप करेंगे। इसकी विड्थ को करेंगे 400 पे और इसकी हाइट को 200 पे। और अब इसको एनिमेट करने के लिए हम यहाँ इसके एवोल्यूशन को चेंज कर सकते हैं। यहाँ मैं इसे चेंज करने के लिए की फ्रेम्स की जगह एक्सप्रेशन यूज करूंगा। So I press alt on my keyboard and click on this stopwatch icon और यहाँ मैं एक सिंपल टाइम एक्सप्रेशन ऐड करूंगा, that is time times 100। जैसे कि अब यहाँ हर एक सेकंड पर इसके अंदर 100 की वैल्यू ऐड होती रहेगी, लाइक दिस। पहले सेकंड पे 100 और दूसरे सेकंड पे 200 एंड सो ऑन। नेक्स्ट मैं चाहता हूं कि ये smoke थोड़ा राइट साइड की तरफ भी ट्रैवल करे और वो करने के लिए हम यहाँ इस ऑफसेट टर्बुलेंस को कुछ इस तरह से एनिमेट कर सकते हैं। तो इसे भी एनिमेट करने के लिए will use the same expression, but अगर मैं ये सेम एक्सप्रेशन यहां से कॉपी करके इस प्रॉपर्टी में पेस्ट करूं तो यहाँ इसमें एरर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ इस प्रॉपर्टी में दो वैल्यूज हैं, एक्स एंड वाई। और अगर हमें सिर्फ इसके एक्स एक्सिस में ही मोशन ऐड करना है तो वो करने के लिए हमें पहले इन दोनों एक्सिस को यहाँ एज इट इज लिखना पड़ेगा। या मैं इन्हें पहले रीसेट कर देता हूँ to get my original values back here. Now will press alt and click over here और यहाँ हम सबसे पहले ऐड करेंगे स्क्वायर ब्रैकेट्स और यहाँ इसके अंदर मैं इन दोनों वैल्यूज को यहाँ एज इट इज लिख दूंगा, सेपरेटेड बाय अ कॉमा। और अब अपनी सिर्फ एक्स एक्सिस को एनिमेट करने के लिए मैं यहाँ 960 की वैल्यू की जगह अपना एक्सप्रेशन ऐड करूंगा and that's it. Our animation will only take place in our X axis. अब यहाँ ये क्लाउड जैसा तो लग रहा है, बट यहाँ काफी सारी डिटेल्स हैं। तो इसको स्मूथ करने के लिए मैं यहाँ एक ब्लर इफेक्ट ऐड करूंगा, that is fast blocks blur, और यहाँ मैं इसके ब्लर रेडियस को थोड़ा सा इंक्रीज करूंगा। नेक्स्ट हम इस सॉलिड में एक सिंपल सा मास्क ऐड करेंगे। Let's zoom out a bit और यहाँ मैं अपने पेन टूल से इसके अंदर कुछ इस तरह से मास्क ऐड कर दूंगा।
इसके फेदर को इंक्रीज करेंगे टू समथिंग लाइक दिस। और अब इस लेयर के ब्लैक पार्ट को हटाने के लिए हम इस लेयर के ब्लेंडिंग मोड को करेंगे स्क्रीन पे। ऑब्वियसली यहाँ हम इस लेयर की ओवरऑल ओपेसिटी को भी कम कर सकते हैं to make it a bit subtle. This is without smoke and this is with smoke. I think it's looking great now. Next हम अपने सीन में snowfall ऐड करेंगे। So we'll create a new adjustment layer here by pressing control alt plus Y. इसे रीनेम करेंगे बैकग्राउंड snowfall और इसमें हम ऐड करेंगे सीसी snowfall इफेक्ट। अब इसे प्रीव्यू करने के लिए मैं इसे और अपने बैकग्राउंड को सोलो कर सकता हूँ। Let's also place this adjustment layer on top of this background image only. और अब अगर मैं यहाँ प्रीव्यू करूँ तो यहाँ डिफॉल्ट से हम अपने सीन में छोटी-छोटी snowfall ऐड होती हुई देख सकते हैं। ऑब्वियसली इसकी सेटिंग्स को हम थोड़ा चेंज करेंगे। सबसे पहले तो हम यहाँ इस स्नोफ्लेक्स के नंबर्स को इंक्रीज करेंगे। अभी ये 10,000 पे है, आई मेक इट 20। इसके साइज के वेरिएशन को करेंगे 100% पे और इसकी ओपेसिटी को भी 100% पे। And that is pretty much it. Our background snow here is done. Let's unsolo these layers. अब अपनी फोरग्राउंड snowfall बनाने के लिए मैं अपनी इसी बैकग्राउंड snowfall वाली लेयर को डुप्लीकेट करूंगा बाय प्रेसिंग कंट्रोल प्लस डी। इसे यहाँ ऑब्वियसली सबसे ऊपर प्लेस करेंगे। Will rename this layer to foreground snowfall. इसके स्नोफ्लेक्स को करेंगे कम टू समथिंग अराउंड 2000। इसके साइज को करेंगे फुल पे, ये मैक्सिमम 15 तक ही जाता है। इसके बाद हम अपने सीन डेप्थ को भी थोड़ा कम करेंगे। और अब यहाँ अपनी इस snow को और ज्यादा वाइट बनाने के लिए मैं इस बैकग्राउंड इल्यूमिनेशन के अंदर जाऊंगा और इस इन्फ्लुएंस को थोड़ा कम करूंगा तो something like this. And that is pretty much it. Obviously आप इन सारी सेटिंग्स को खुद से भी एक्सप्लोर करके अलग-अलग वेरिएशन की snow क्रिएट कर सकते हो, but right now it's looking good to me. Lastly हम यहाँ एक और लास्ट एडजस्टमेंट लेयर ऐड करेंगे by pressing control alt plus Y. इसे रीनेम करेंगे कलर ग्रेडिंग और इसमें हम ऐड करेंगे Lumetri colour effect to colour grade our final scene here. यहाँ मैं अपने बेसिक करेक्शन के अंदर जाऊंगा और इसका कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज करूंगा टू समथिंग लाइक 80। और यहाँ अपने सीन को ओवरऑल एक ठंड वाली फील देने के लिए मैं अपने temperature को थोड़ा कम करूंगा टू समथिंग लाइक माइनस सेवन और इस टिंट को करेंगे 7 पे। And now I think it's looking really good. This was without colour grading and this is with colour grading. And that is pretty much it for this tutorial. I hope इस वीडियो से आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। Lastly don't forget to check out my beginners course on After Effects. Again the link will be in the description only. और ऐसी high quality ad free tutorials देखने के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और इस चैनल को subscribe. I will see you in the next one.
I got wifey on bling and she freeze, photo, please, no photo.
Icy, freeze, photo, please.